मध्य परदेश में इंदिनो चुनावी मोहल है, ऐसे में हर कोई टिकेट पाने की दोड में है और अगर टिकेट नहीं मिलता तो या तो वे पार्टी बदल लेते हैं या फिर निर्दली चुनाव लड़ने का फैसला कर लेते हैं ऐसा सिर्फ एक ही पार्टी में नहीं हो रहा बलकि सारी राजनितिक पार्टीों में चल रहा है आपको बता दे कि धार में कांग्रेस पार्टी ने प्रभा बाल मुकुन सिंग गोतम को जोकी राजनिती में एकदम नया चहरा है उनको परतियाची गोशित किया है जिससे धार के वरिष्ट कांग्रेसी कारिकरताओं में एक रोध फूट रहा है इसी के चलते धार से ही तेश ठाकु ने पार्टी हाइकमान पर टिकेट वित्रन को लेकर आरोप लगाया कि मैं लंबे समय से पार्टी के लिए काम कर रहा हूँ लेकिन पार्टी ने मुझे टिकेट नहीं दिया और प्रभा गोतम जो राजनेती में नहीं आई है उन्हें टिकेट दिया खया पार्टी को चाहिए कि उपुने विचार विमर्ष कर किसी भी अच्छे अनुभवी को टिकेट दे वरना मैं पार्टी को अपना इस्तिफा देकर निर्दली चनाव लड़ूँगा पार्टी द्वारा भार विदानसवा चेतर से स्रीमती प्रभासिन को जो उमिद्वार बनाया गया है उससे हमने अपनी आसामती मानी राहुल गांदी जी के समक्ष जताई है और इस बात के लिए विरुवत प्रकट के आया है कि हम लोग जो 32 साल के में स्वयम में उमिद्वार के लिए प्रासरत था मेरे को 32 मर्स कॉंग्रेस में काम करते हुए हो गए है मैं यूथ कॉंग्रेस, NSVI, सिवादल, अब का अद्धिक्स रहा हूँ प्रदेश कॉदादिकारी रहा हूँ, अभी एक्टिंग प्रेश्डेंट हूँ, प्रदेश सिवादल का यूथ कॉंग्रेस, NSVI, प्रदेश में रहा, जिला कॉंग्रेस में रहा तो हम लोगों को छोड़के एक एसी महिला को उम्मिद्वार बनाया है, जिसने कभी 32nd भी कॉंग्रेस में काम नहीं किया, 32 मिनिट भी कॉंग्रेस में काम नहीं किया तो उसके प्रती हमारा विरोध है हम चाहते हैं कि कॉंग्रेस के में या मेरे जैसे किसी अन्य शक्री वेक्ति को कॉंग्रेस पार्टी अपना अमिद्वार बनाए तो इसलिए हमने रावल गंदी जी से अनुरोध किया है एमेलों करा भीज़ करके अगर पार्टी अपना थेशलाा नहीं बदलती है तो फिर क्या करेंगे आपक Pay निर्दर ली चुनाव लडने के तेज़ार है मैं जनता से बात कर रहा हूं जब से दिली से मैं आया हूं परसों से लोगों से बात कर रहा हूं कारकरताँ से बात कर रहा हूं लोग चाहते हैं कि मैं चुनाव लड़ू, मैं बार कॉंसील का दिछ हूँ, तो मेरे की एगवासत साथी भी चाहते हैं, और आम कॉंग्रेस का कारिकरता चाहते हैं कि हम चुनाव लड़ें, और इसी लिए हमने अपने उम्मिद्वारी कॉंग्रेस का आगे पसकूठी के, गुंद्यला जी का एक अलग खेमा है, गोतम जी का एक अलग खेमा है, इस टिकित गीतरंट से गुंद्यला गुट भी नाराज है, तो क्या समय आने पर आप उनके साथ जाएंगे? नहीं, मेरी ऐसा किसी गुट विशेस के साथ मैं कभी भी ने रहा हूँ और अभी भी जाने की बात नहीं है, मैं कॉंग्रेस के उस हर कारिकरता और जनता के साथ रहूँगा, जो मुझे उमिद्वार बनाने, या मुझे टिकेट दिलाने, या मुझे चुनाओ जिताने के ल तो टिकेट मांगने वालों में सबसे ज़्यादा जिसकी कॉंग्रेस के प्रति सेवा हो, शोहर में जिसकी सबसे अच्छी छवी हो, जितने भी लोग टिकेट मांग रहे थे मैं उनमें सबसे सीनियर हूँ, अगर हाई कमान अपना फैसला बदल का किसी अखुल दे शिंग जी को भी दे सकती है, अगर काउन चिकेट तो फिर क्या कहेंगे आप। कॉंग्रेस के किसी भी सक्री व्यक्ति को जिसका पिछले अनेक वर्सों से कॉंग्रेस में युगदान हो जाए महिला जाए नहीं हो पुरुष तो हमारा कोwanे विरोध कर पूरुश परिवार की एक महिला को चांस देने का हमेरे को कुछ कॉर्ण समझ में नहीं आ रहा है कि कॉंग्रेस के दूसरे लोगों को चांस क्यों नहीं मिल गा है आप आपकी पार्टी से डिसियन हुए विक्ति पे सवाल उठा रहे हैं तो अखिर क्या आप भी मानते हों कि कॉंग्रेस इस बार हमारी पार्टी अगर कहीं कोई चूक हो रही है तो अभी हमारे पास वक्त है कि हम उसको घुनाव जीत सकती है तब एसे समय में हमारी पार्टी गलत उम्मिद्वार खड़े करके जीप को हार में न बदले इसा हमारा पार्टी से अनुबर